हेलो स्टूडेंट तो स्वागत है आपका struggle study academy में। तो आज के इस वीडियो लेक्चर में दोस्तों NCERT फिजिक्स क्लास ट्वेल्थ का अध्याय तीन विद्युत धारा, जिसे हम लोग Electric Current भी कहते हैं, इसमें numerical देखेंगे। और पिछले वीडियो में पार्ट वन में हमने तीन दशमलव एक से तीन दशमलव छः तक का numerical करा दिया था। और इस पार्ट में, पार्ट नंबर सेकंड में हमारा numerical नंबर तीन पॉइंट सेवन चलेगा, है ना। तो आप NCERT बुक्स अगर रखे हैं तो वहाँ पे निकाल लीजिएगा, ठीक है। तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं तीन पॉइंट सात। क्वेश्चन नंबर तीन दशमलव सात हम लोग अब पढ़ते हैं दोस्तों। यहाँ पे बोल रहा है कि सिल्वर के किसी तार का 27.5 डिग्री सेंटीग्रेड पर प्रतिरोध 2.1 ओम और 100 डिग्री सेंटीग्रेड पर प्रतिरोध 2.7 ओम है। सिल्वर की प्रतिरोधकता ताप गुणांक ज्ञात कीजिए। अभी दोस्तों ये क्वेश्चन करने से पहले मैं आपको पिछले जो अगर पार्ट वन वीडियो आप देखे होंगे तो इसमें हमने इसमें जो लगने वाला फॉर्मूला है उसका डिस्कस हमने कर चुके हैं, है ना। तो फिलहाल में देख लीजिए फिर से एक बार। अगर दो प्रतिरोध दिया जाए हमारे पास, है ना, आर मान लीजिए कि यहाँ पे कोई आर वन और आर टू दे दिया जाए, ठीक, और किसी तार का जो टेम्परेचर है वो मान लीजिए कि टी वन है और टी टू है, है ना। तो इसका अंतर हम लोग निकाल लेते हैं और इसका अंतर कहलाता है तापांतर, है ना, जिसको हम लोग डेल्टा टी से रिप्रेजेंट करते हैं। ओके, अगर ये हमें पता हो और उसके बाद हमें अल्फ़ा का मान पता हो जिसे हम लोग ताप गुणांक कहते हैं, तो इन सभी में रिलेशन क्या हो जाता है दोस्तों, तो ताप गुणांक और प्रतिरोधों में जो संबंध होता है वो होता है आर टू बराबर, ध्यान रखिएगा इसको, बहुत ही मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन ये फॉर्मूला है जो कि आपका ये दो तीन क्वेश्चन में भी यूज होगा, है ना, और इससे पीछे वाले में भी यूज हुआ था, तो numerical के दृष्टि से बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आर टू बराबर आर वन और into one plus alpha delta T के बराबर होता है, जहाँ डेल्टा टी बराबर क्या होगा, तो तापों का अंतर, यानी कि यहाँ पे T two minus T one कर देंगे, है ना, T two minus T one, ठीक। और अल्फ़ा क्या होगा, तो अल्फ़ा हमारा ताप गुणांक होगा। तो ये रिलेशन अगर आपको मालूम है तो ये फॉर्मूला, ये क्वेश्चन जो है आपका बन जाएगा, ये फॉर्मूला अगर आपको आ रहा है तो। तो आप इसे ध्यान में रख लीजिएगा, आर टू बराबर R one into one plus alpha into delta T, जहाँ आर टू क्या है, तार का दूसरा प्रतिरोध है, है ना, आर वन क्या है, तो ये पहला प्रतिरोध है, और ये डेल्टा टी क्या है, तो तापों का अंतर है, है ना, दो अलग अलग टेम्परेचर दिया रहेगा।
और अल्फ़ा क्या है, तो ये ताप गुणांक है। तो अब आइए अब इस क्वेश्चन को हम लोग पढ़ते हैं और इसे सॉल्व करने का प्रयास करते हैं, राइट। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों क्या क्या दिया हुआ है। बोल रहा है कि सिल्वर के किसी तार का 27.5 डिग्री सेंटीग्रेड, यानी ये तो टेम्परेचर है ना, तो ये हमारा कितना दिया हुआ है, यहाँ पर लिखेंगे कि चूंकि दिया है, दिया है सिल्वर तार का, तार का टी वन बराबर कितना दे दिया है दोस्तों, तो टी वन बराबर आपका सत्ताईस पॉइंट पाँच डिग्री सेंटीग्रेड, राइट। पर प्रतिरोध जो है दो दशमलव एक ओम है, यानी आपको आर वन का मान कितना दिया हुआ है, तो टू पॉइंट वन ओम दे चुका है, है ना। बोल रहा है कि सत्ताईस पॉइंट सॉरी दो पॉइंट एक ओम है। बोल रहा है फिर कि सौ डिग्री सेंटीग्रेड पर प्रतिरोध दो दशमलव सात ओम है, यानी यहाँ पे टी टू का जो मान है वो कितना दे चुका है, सौ डिग्री सेंटीग्रेड, है ना। और प्रतिरोध क्या है हमारा दो दशमलव सात ओम, यानी are to का जो मान है आपसे आपको क्या दे चुका है, दो दशमलव सात ओम, राइट। तो बोल रहा है सिल्वर की प्रतिरोधकता ताप गुणांक ज्ञात कीजिए, है ना, यानी अल्फा का मान आपको ज्ञात करना है। बोला है ना आपको कि पर सिल्वर की प्रतिरोधकता ताप गुणांक, है ना, ये क्या पूछा है लास्ट में लैंग्वेज, ताप गुणांक। तो ताप गुणांक को किससे हम लोग सूचित करते हैं, अल्फा से। तो अल्फा का मान आपको बताना है, ठीक। तो यहाँ पे लिखेंगे अब फॉर्मूला, चूँकि are to बराबर क्या होता है, R one into one plus delta T into alpha, right, या अल्फा डेल्टा टी भी लिख सकते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले हम लोग are to का मान धर देते हैं दोस्तों। तो are to का मान क्या है, ये देखिए दो दशमलव सात यहाँ पर रख लीजिए, चाहे ये आप और भी कर सकते हैं कि आर वन गुणा में और इधर आएगा तो भाग में, तो are to बटा में आर वन, है ना, बराबर क्या हो जाएगा दोस्तों, one plus delta T into alpha, ठीक है। Are to का मान धर देते हैं, are to का मान क्या है हमारा two point seven, R one का मान क्या है टू पॉइंट वन, यहाँ पर रखेंगे टू पॉइंट सेवन बटा में टू पॉइंट वन। अब ये प्लस का वन है और इधर आएगा तो माइनस का वन हो जाएगा, है ना, बराबर इधर क्या बचेगा डेल्टा टी, डेल्टा टी बराबर क्या होता है T two minus T one, तो ये आप लिख भी सकते हैं यहाँ पर T two minus T one.
इंटू क्या है, अल्फ़ा। अब यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, ये देखिए पॉइंट से ये पॉइंट हट जाएगा और ये तीन सात तीन नवा सत्ताईस, तीन सत्ते इक्कीस होता है ना। तो नौ बटा सात माइनस एक बराबर टी टू का मान क्या है दोस्तों, देखिए यहाँ पे सौ डिग्री सेंटीग्रेड है। टी वन का मान क्या है, सत्ताईस दशमलव पाँच है, यहाँ पे रखेंगे टी टू का मान सौ माइनस टी वन का मान क्या है, सत्ताईस पॉइंट पाँच, ठीक है। डिग्री सेंटीग्रेड अभी नहीं लिख रहा हूँ, केवल खाली हल कर रहा हूँ अभी। उसके बाद ये देखिए इसको हल कर लेते हैं हम लोग, तो इसके बटा में एक छिपा हुआ है, सात एक कैल्शियम कितना हो जाएगा, सात, और फिर त्रिय गुणा कर दीजिए नौ माइनस सात एकम सात बराबर क्या हो जाएगा फिर हमारा सौ में से सत्ताईस पॉइंट पाँच घटेगा तो, तो ये हो जाएगा बहत्तर पॉइंट पाँच इंटू अल्फ़ा, ठीक है। घटा के भी देख सकते हैं आप कि दस में से यहाँ पर पॉइंट जीरो बढ़ा देंगे और दस में से पाँच घटेगा तो पाँच बच जाएगा, और ये बचा हमारा नौ, नौ में से सात घटेगा तो दो, है ना, नौ में से दो घटेगा तो सात बचेगा, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं हम लोग दोस्तों, ये घटाएंगे तो कितना बच जाएगा, दो, और यहाँ पे बचेगा बटा में सात, है ना। और यहाँ पे देख लिया जाए तो ये पॉइंट हटाएंगे तो बटा में दस आ जाएगा, है ना। फाइनली अगर इसे हम लोग कट करें तो दो से अगर इसको कट करते हैं, नहीं पाँच से करेंगे तो पाँच दूना दस, और इसको कट किया जाए तो कितना हो जाएगा हमारा, तो पाँच एकम पाँच, पाँच दूना दस, है ना, फिर दो पाँच, पाँच पचे पच्चीस, यानी एक सौ पच्चीस हो गया। फिर से कट कर लेते हैं, पाँच एकम पाँच, पाँच चौके बीस हो जाएगा दोस्तों, ठीक है, ये पाँच चौके बीस हो जाएगा, और यहाँ पे दो पाँच, पाँच पचे पच्चीस, एक सौ पैंतालीस बटा में दो आ गया, है ना। तो देखिए दो भाग में है और इधर आएगा तो गुणा में, तो दो का गुणा इधर हो जाएगा, तो चाहे लिख लीजिए आप पहले एक सौ पैंतालीस बटा में दो गुणे अल्फ़ा। अब यहाँ पे ध्यान दीजिएगा तिरिया गुणा कर देते हैं ना, चाहे ये दो को इधर भेज देंगे तो दो में दो का गुणा होगा तो कितना हो जाएगा चार, और एक सौ पैंतालीस का सात में गुणा हो जाएगा, सात गुणे वन फोर्टी फाइव बराबर क्या हो जाएगा अल्फ़ा। अब यहाँ पे थोड़ा सा हल कर लेते हैं, आ जाएगा अब हमारा वैल्यू, है ना। तो देखिए चार और बटा में सात का अगर हम लोग गुणा कर दें इसमें तो ये देखिए सात पचे पैंतीस के पाँच हो जाएगा, सत चौका अट्ठाईस और तीन इकतीस हो जाएगा ना, और हाथ में तीन हो जाएगा, और सात एकम सात तीन दस बराबर अल्फ़ा। और आपका अल्फ़ा बराबर क्या आ जाएगा अगर आप इसे डिवाइड करते हैं तो, तो ये आ जाता है आपका जीरो दशमलव, हमने कटा के इसको देख लिया है दोस्तों, ठीक है, जीरो दशमलव जीरो जीरो तीन नौ चार डिग्री सेंटीग्रेड इनवर्स। ये आप इसका एसआई मात्रक मत भूलिएगा, इसको कंप्लीट रखिएगा। तो ये आपका आंसर हो जाता है दोस्तों।
ओके, तो ये आपको कंप्लीट हो गया होगा। चलिए क्वेश्चन नंबर हम लोग तीन दशमलव आठ देखते हैं। Question number three point eight क्या कह रहा है दोस्तों, बोल रहा है कि निक्रोम का एक तापन अवयव 230 वोल्ट की सप्लाई से संयोजित है, है ना। यहाँ पे जो विभव का मान है वो कितना दे चुका है, 230 वोल्ट। तो यहाँ पे लिखेंगे कि चूंकि दिया हुआ है, बिल्कुल उसी फॉर्मूला पे है दोस्तों, है ना, लेकिन ये थोड़ा सा आपका माइंड जांच कर दिया है। यहाँ पे लिखेंगे हम लोग कि चूंकि दिया हुआ है और यहाँ पे विभव यानी भी का मान जो है आपका 230 वोल्ट दे चुका है, है ना। आगे बोल रहा है दोस्तों कि सप्लाई से संयोजित यानी जोड़ दिया जाता है और 3.2 एम्पियर की प्रारंभिक धारा लेता है। अब ध्यान दीजिएगा यहाँ पे प्रारंभिक धारा को I one से हम लोग सूचित करेंगे, है ना। कितना एम्पियर का है, 3.2 एम्पियर का। तो I one बराबर कितना दे दिया, 3.2 एम्पियर। इसको लिख सकते हैं आप इस तरह भी, चाहे ठीक है आपका मर्जी, अगर यहीं पे कर रहे हैं तो यहीं पे छोड़ दीजिए, है ना। जो कुछ सेकंड में यानी कुछ सेकंड में 2.8 एम्पियर पर अस्थाई हो जाता है। अब क्या होता है, 2.8 एम्पियर पर फिक्स हो जाता है। तो यानी कि अब देखिए कुछ सेकंड के बाद यही धारा इतना पर फिक्स हो जाता है, यानी अब आई टू का जो मान है वो कितना हो गया, तो दो दशमलव आठ ampere, right, two point eight ampere पर अस्थाई हो जाता है। यदि कमरे का टेम्परेचर यानी ताप 27.0 डिग्री सेंटीग्रेड है, यानी टी वन का मान आपको दे दिया है ना, कमरे का ताप कितना दे चुका है, 27.0 डिग्री सेंटीग्रेड, यानी टी वन का मान कितना है, 27.0 डिग्री सेंटीग्रेड। आगे बोल रहा है तो तापन अवयव का अस्थाई ताप क्या होगा, है ना। यानी यहाँ पे देखिए ताप खाली पूछा है, यानी टी टू का मान पूछ दिया है आपसे, वाट लगा देंगे यहाँ पर। आगे बोल रहा है दिए गए ताप परिसर में निक्रोम का औसत प्रतिरोध का ताप गुणांक कितना है, एक दशमलव सात जीरो गुणे दस के पावर माइनस चार सेंटीग्रेड डिग्री सेंटीग्रेड इनवर्स दिया हुआ है। यानी अल्फा का जो मान है वो कितना दे दिया दोस्तों, तो one point seven into ten to the power minus four degree centigrade inverse, right. तो अब आपको समझ में आ गया होगा। अब यहाँ पे ध्यान दीजिए, अब बात उठ रहा है कि सर अगर हमें टेम्परेचर ज्ञात करना है तो हमें तो फॉर्मूला बस आप यही बताए हैं अभी, है ना, तो बिल्कुल यही वाला लगेगा दोस्तों, है ना। लेकिन यहाँ पे दे चुका है क्या, आई वन आई टू दिया है, जबकि यहाँ पे तो रहना चाहिए आर वन और are to, है ना। तो अब देखिए हम लोग आर वन और are to का मान ज्ञात करेंगे। अब चूंकि आप जानते हैं ओम के नियमानुसार कि V बराबर क्या होता है, I R, अब अगर हमें आर का मान निकालना है तो आई को गुणा में है और इधर भेज देंगे तो भाग में हो जाएगा। सो आर बराबर क्या हो जाएगा, भी इधर भी इधर ही रहेगा हमारा, आई गुणा में और इधर आएगा तो भाग में, यानी आर बराबर भी बटा में आई निकल जाएगा, है ना। तो चूंकि अगर पहला प्रतिरोध का मान निकालना है आर वन का तो भी बटा में I one हो जाएगा। अगर दूसरे प्रतिरोध का मान निकालना है तो are to बराबर भी बटा में आई टू हो जाएगा, राइट। इस प्रकार आप आर वन और are to calculate कर लेंगे। तो यहाँ पे देखिए टेम्परेचर टी टू का मान यानी फॉर्मूला लगाने से पहले हम लोग यहाँ पे निकाल लेते हैं आर वन और are to, है ना। तो यहाँ पे लिखेंगे, यहाँ पे लिखेंगे कि चूँकि are to बराबर चाहे आर वन बराबर पहले निकाल लेते हैं ना, आर वन बराबर क्या होगा, भी बटा में I one. और यहाँ पे देखा जाए तो विभव का मान दे चुका है 230 वोल्ट, है ना। यहाँ पे लिख देंगे 230 बटा में I one का मान क्या है दोस्तों, I one का मान 3.2 एम्पियर, है ना, 3.2 एम्पियर हमने लिख दिया। पॉइंट हटा देंगे तो ऊपर एक जीरो बढ़ जाएगा, है ना। तो ये हो जाएगा 200, ये 2300 हो जाएगा, राइट, बटा में क्या हो जाएगा 32। ओके, इतना आया अब हमारा। उसके बाद are to का भी मान निकाल लेते हैं तथा are to बराबर भी बटा में आई टू। अब देख लिया जाए दोस्तों तो we to का मान कितना है हमारा, सॉरी भी का मान क्या है तो 230 वोल्ट ये रख देंगे हम लोग, है ना, बटा में आई टू का, आई टू का मान क्या है two point eight ampere, two point eight ampere. अब अगर और भी थोड़ा सा इसको सिंप्लीफाई कर दिया जाए तो कोई दिक्कत भी नहीं रहेगा, है ना। करना चाहेंगे तो कर भी सकते हैं, चाहे आगे भी कर लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। पॉइंट हटा देंगे यहाँ से तो ऊपर जीरो बढ़ जाएगा, तो ये हो जाएगा 2300 बटा में कितना हो जाएगा दोस्तों 28, ठीक है। तो ये हमारा ओम और ये भी ओम में आएगा, है ना, क्योंकि प्रतिरोध का ऐसा ही मात्रक क्या होता है, ओम होता है। यानी अब हम लोग देखिए आर वन are to हम लोगों ने ज्ञात कर लिया। उसके बाद देख लिया जाए तो यहाँ पर टी वन का मान दिया हुआ है, टी टू का मान निकालना है, अल्फा का भी मान दिया हुआ है। तो आइए फॉर्मूला लगा देते हैं यहाँ पे, है ना। यहाँ पे लिखेंगे हम लोग कि चूँकि are to बटा में आर वन कर ले रहा हूँ डायरेक्ट, है ना, बराबर क्या हो जाएगा one plus alpha into T two minus T one. ये तो हमारा डेल्टा टी ही था, लेकिन यहाँ पे मैं T two minus T one directly रख देता हूँ, ठीक है। चाहे आप ये देख भी सकते हैं, are to बराबर R one into alpha one plus alpha into delta T है, तो हमने आर वन को इधर गुणा में था, इधर में आया तो भाग में, ठीक है। और डेल्टा टी किसके बराबर होता है दोस्तों, T two minus T one के बराबर, है ना। तो यही हमने किया है।
अब यहाँ पे ध्यान दीजिएगा आर टू का मान रखते हैं। Are to का मान कितना कैलकुलेट किया है दोस्तों, दो सौ, ये हमारा तेईस सौ बटा में अट्ठाईस है, तो यहाँ पे रखेंगे तेईस सौ बटा में अट्ठाईस, है ना, और बटा में आर वन का मान कितना है दोस्तों, तेईस सौ बटा में बत्तीस, ये हमने लिखा तेईस सौ बटा में बत्तीस बराबर क्या है, वन प्लस अल्फ़ा का मान कितना है दोस्तों, one point seven into ten to the power minus four degree centigrade inverse, है ना, one point seven into ten to the power minus four degree centigrade inverse. अभी यहाँ पे ऐसा ही मात्रक नहीं लिखेंगे हम लोग, है ना। फिर उसके बाद देखिए यहाँ पर टी टू का मान हमें ज्ञात करना है ना, टी टू का मान ज्ञात करना है तो उसको उसी तरह छोड़ देंगे। टी वन का मान क्या है, सत्ताईस डिग्री सेंटीग्रेड, है ना, तो यहाँ पे लिख देंगे हम लोग ब्रैकेट में करके टी टू का मान क्या रखेंगे, टी टू ही रखेंगे। टी वन का मान कितना है हमारा, सत्ताईस, ठीक है, डिग्री सेंटीग्रेड। अब यहाँ पे ध्यान दीजिएगा ये हमारा तेईस सौ से ये तेईस सौ, ये तेईस सौ रहेगा दोस्तों, कट जाएगा हमारा, है ना। अब अगर और भी देखें तो ये चार सते अट्ठाईस हो जाएगा, सात बार में कटेगा, और ये चार अठी बत्तीस, है ना। तो ये फाइनली क्या बचेगा, एक बटा में सात बटा में एक बटा में आठ, यही बचेगा ना। और बराबर वन प्लस ये one point six seven into ten to the power minus four और इंटू टी टू माइनस क्या हो जाएगा, सत्ताईस हो जाएगा, राइट। आगे अगर हम लोग इसको सॉल्व करते हैं तो आठ जो है ऊपर चला जाएगा पहला गुणे चौथा से, तो ये आठ बटा सात हो जाएगा। ये प्लस का वन है, इधर आता है तो माइनस का वन बराबर ये one point seven into ten to the power क्या हो जाएगा, minus four into T two minus क्या हो जाएगा, सत्ताईस, ठीक है। यानी कुल मिलाकर हमें कितना, क्या चीज़ का मान ज्ञात करना है, टी टू का मान ज्ञात करना है, है ना। चलिए यहाँ पे देख लेते हैं अब हम लोग आगे। तो अगर आगे देखें तो ये देखिए सात और इसके बटा में एक छिपा हुआ है ना, एलसीएम लेंगे तो कितना आ जाएगा हमारा, सात आ जाएगा ना। तो अब एक का गुणा कर लीजिए आठ में, आठ माइनस सात का एक में करेंगे तो सात बराबर, यहाँ पे देखिए क्या है, one point seven into ten to the power minus four into T two minus सत्ताईस, राइट। इतना समझ में आया दोस्तों। अब आगे करते हैं, आठ में से सात घटेगा तो एक बटा में सात, है ना, बराबर। अब यहाँ पे देखिए पॉइंट हटा दे रहा हूँ तो नीचे क्या होगा, जीरो बढ़ जाएगा ना, एक जीरो, तो ये हो जाएगा सत्रह और बटा में दस गुणे ये क्या हो जाएगा, ten to the power minus five, four हो जाएगा, है ना, और इंटू टी टू माइनस सत्ताईस। चलिए इतना हुआ। अब आगे अगर देख लिया जाए तो इसका पावर एक है, ये ऊपर जाएगा तो क्या हो जाएगा, ten to the power minus five, है ना।
ये फाइव हो जाएगा, यानी एक बटा में सात बराबर सत्रह गुणे ten to the power minus five, है ना, और ये टी टू माइनस सत्ताईस। ओके, अब यहाँ पे ध्यान दीजिएगा दोस्तों, ये दोनों गुणा में है और इधर आएगा तो भाग में, तो इस चीज़ को मैं यहाँ पे भेज दे रहा हूँ। तो एक बटा में सात गुणे सत्रह हो जाएगा और गुणे दस के पावर माइनस पाँच बराबर क्या बच जाएगा इधर टी टू माइनस सत्ताईस, ठीक है। अब यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, ये दस के पावर माइनस में ऊपर जाएगा तो क्या हो जाएगा, प्लस में हो जाएगा ना इसका पावर, तो ये हो जाएगा दस के पावर पाँच और बटा में सत्रह साते एक सौ उन्नीस और बराबर ये टी टू माइनस सत्ताईस। ओके, अब देखिए यहाँ पर कि दस के पावर पाँच यानी एक पर पाँच जीरो रख देना है, तीन चार एंड ये पाँच हो गया, ठीक है। ये माइनस में है, इधर आएगा तो प्लस में हो जाएगा, ये बटा में एक सौ उन्नीस है और ये प्लस में हो जाएगा आपको सत्ताईस, बराबर क्या हो जाएगा टी टू। अब जब इसका एलसीएम लेते हैं तो ये कितना हो जाएगा, देखिए बटा में एक छिपा हुआ है ना, तो अगर देखा जाए तो एक और उन्नीस का एलसीएम लिया जाए तो एक सौ उन्नीस हो जाएगा, है ना। एक का इसमें गुणा कर लेंगे तो ये इतना ही हो जाएगा, एक पे कितना जीरो, पाँच जीरो, है ना, तीन चार एंड पाँच प्लस देखिए जब 119 से आप 27 में गुणा कर लेते हैं दोस्तों तो ये हमने किया है बत्तीस तेरह हो जाता है, ठीक है, बत्तीस सौ तेरह आ जाएगा बराबर टी टू। जब इसमें आप एडिंग करते हैं तो ये दस बत्तीस तेरह और बटा में एक सौ उन्नीस आ जाएगा, ठीक है, ये बराबर होगा टी टू के। आप इसको कैलकुलेट कर दीजिए, अब इसको भाग देना है आपको, तो भाग देंगे तो ये आपका आ जाता है टी टू बराबर, डायरेक्टली मैं यहाँ पे लिख दे रहा हूँ, टी टू बराबर होगा आठ सौ सड़सठ पॉइंट तीन तीन छः डिग्री सेंटीग्रेड, ये आपका आंसर हो जाता है दोस्तों। तो ये नहीं है दोस्तों, यहाँ तक आपको कंप्लीट कर लेना है। तो उम्मीद है ये भी समझ में आपको आ गया होगा, थोड़ा सा कैलकुलेशन और कुछ भी नहीं है, बाकी सब आसान है। चलिए आगे देखते हैं question number next. Question number अब हमारा है थ्री पॉइंट नाइन और ये थोड़ा सा बड़ा कैलकुलेशन जाएगा दोस्तों, ठीक है, लेकिन आप इसे अच्छी तरह से देख लीजिएगा। अगर ये कंप्लीट कर लिए तो इससे रिलेटेड जो भी क्वेश्चन आएगा ना तो आप बना लीजिएगा, ठीक है। बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है NCERT का, और एक आध बार फेंक ही देता है फिगर के माध्यम से, ठीक है। तो आप इसे अच्छी तरह से देखें और पक्का है कि मैं आपको समझा पाऊँगा पूरा, ठीक है, पूरा कोशिश करूँगा मैं समझाने का पूरा एकदम, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए बोल रहा है हमारा कि चित्र तीन पॉइंट तीन जीरो में दर्शाए नेटवर्क की प्रत्येक शाखा में प्रवाहित धारा ज्ञात कीजिए, है ना। यानी कि ये हमारा नेटवर्क दिया हुआ है और ये पूरा प्रोसेस जो होता है व्हीटस्टोन सेतु कहलाता है, आप थ्योरी में पढ़ चुके होंगे, है ना, कॉन्सेप्ट में।
तो बेसिक आपको अगर पता होगा तो ठीक है, वरना ये देख लीजिए कि चार हमारा प्रतिरोध होता है, ठीक है, और इस प्रकार का जो सेटअप होता है यही व्हीटस्टोन सेतु कहलाता है। और आप यहाँ पे पहुँचे हैं तो यानी कि आप पूरा बेसिक कंप्लीट करके ही पहुँचे होंगे, है ना। तो यहाँ पे देखिए बोल रहा है कि प्रत्येक नेटवर्क में यानी प्रत्येक तार में आपको धारा का मान बताना है। ये बोला है ना कि प्रत्येक शाखा में प्रवाहित धारा ज्ञात कीजिए, यानी धारा का मान बताना है आपको। यहाँ पे तो प्रतिरोध दिया हुआ है, देखिए दस ओम का है, पाँच ओम का है, दस ओम का है, फिर पाँच ओम का है, इसमें पाँच ओम का लगा हुआ है, ठीक है। फिर आगे इसको तार से ये हमारा जोड़ दिया गया है, फिर प्रतिरोध है, ये बैटरी है हमारा, है ना, दस वोल्ट का। तो अगर हम लोग आगे देखा जाए दोस्तों तो सबसे पहले बात करते हैं कि इसमें धारा, है ना, तो हम अपने से प्रवाहित करते हैं कि इसमें आई धारा प्रवाहित हो रहा है, है ना। कौन सा धारा? आई धारा। इसे थोड़ा सा ध्यान से देखना होगा, मैं थोड़ा सा जूम कर लेता हूँ। अब मान लीजिए कि जब आई धारा यहाँ पे पहुँचेगा तो ये कहलाता है संधि, ठीक है। तो संधि किसे कहते हैं? जब धारा को जाने के लिए ती-, दो या दो से तीन से तीन हो, कम से कम तीन रास्ते हो या तीन से अधिक हो, तो उस पॉइंट को हम लोग संधि कह देते हैं, ठीक। और लूप किसे कहते हैं दोस्तों? तो लूप कहते हैं इसको, देखिए जैसे इसका नाम ए है, बी है, सी है एंड इसका नाम डी दे देते हैं, है ना, इसको ई दे देते हैं और यहाँ पे एफ। तो लूप क्या होता है ये भी समझ लेते हैं, या खंड भी कह दिया जाता है इसी को। तो ए बी डी ए ये हमारा क्या हो गया, बंद लूप हो गया, ठीक है। अब उसी प्रकार यहाँ पे भी देखिए बी सी डी बी, ये पूरा बंद लूप हो गया, ठीक है, बी सी डी बी, तो ये हमारा लूप कहलाता है, है ना। तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं कि इसमें हमने धारा प्रवाहित किया आई, है ना, इस बैटरी के द्वारा धारा आई प्रवाहित हुआ, तो यहाँ पे पहुँचेगा धारा। तो अब ये धारा तो दो भागों में बटेगा ना, एक तो इधर भी जाएगा और इधर भी जाएगा। तो मैंने माना कि इधर वाले पार्टिकल में आई धारा चल, आई वन धारा चला गया, कितना चला गया दोस्तों, आई वन, ठीक है। तो मैं पूछूँ अब आपसे कि इधर कितना धारा जाएगा, तो आई में से आई वन चला गया तो कितना बचेगा, I one minus I, I minus I one, है ना, इधर जाएगा, कितना जाएगा, तो आई माइनस आई वन इधर जाएगा। ओके, ये आपको समझ में आया। अब उसके बाद यहाँ से चलता गया चलता गया आई वन धारा और यहाँ पे पहुँचा। तो आप फिर से देखिए यहाँ पर कि दो जगह और भी मिल गए, एक तो ये इधर भी जाएगा और दूसरा इधर भी जाएगा, है ना। तो मैं आपसे बोलूँ कि अगर इसमें आई टू धारा चल जाए, है ना, अब यहाँ से आई वन पहुँच गए यहाँ पर, तो आई वन के लिए तो अब दो मार्ग है ना, एक तो इधर भी जाएगा और एक इधर भी। तो मैंने माना कि इसमें आई वन आई टू धारा हमारा चला गया, इसमें इसमें। तो अब मैं पूछूँ आपसे दोस्तों कि तो इसमें कितना गया, तो आई टू में से आई वन को आपको घटा देना है, सॉरी आई टू में से कह रहा हूँ मैं, आई वन में से यहाँ पे तो आई वन धारा पहुँचा ना, और हमने बोला कि आई टू धारा इसमें चला गया, तो इधर कितना जाएगा, तो इधर जाएगा आपका I one minus I two. ठीक है दोस्तों, जब ये I one और आई टू यहाँ पे चला, ठीक है, और फिर से अगर देखा जाए यहाँ पर तो यहाँ पे अब ये इस पे हम लोग बात कर लेते हैं। तो यहाँ से आई माइनस आई वन धारा चल दिया, यहाँ पर आया आया यहाँ पे डी पे पहुँच गया, है ना, और इधर से ये आई टू धारा भी जा रहा है। तो अब मैं पूछूँ कि तो इधर डायरेक्शन में कौन सा धारा जाएगा, है ना, क्या मैं पूछ रहा हूँ इधर डायरेक्शन में धारा कौन सा जाएगा। तो ये अगर समझ में आ गया ना दोस्तों आपको, तो ये क्वेश्चन एकदम बिल्कुल आसान है, बन भी जाएगा, कैलकुलेशन है थोड़ा सा। तो कौन सा धारा जाएगा, I one minus I, I minus I one plus I two, है ना। तो ये लिख लेंगे हम लोग आई माइनस आई वन और ये प्लस आई टू, ठीक है। अगर ये पूरा का पूरा सेटअप समझ में आ गया, वरना फिर से एक बार और पीछे करके आप वीडियो को देख लीजिएगा, राइट। तो ये समझ में आ गया। अब आगे चलते हैं दोस्तों। तो अब इसको सॉल्व करने की बारी आ जाती है, यानी कि अब आपको धारा का मान बताना है, है ना, प्रत्येक शाखा में, यानी कि ए बी में कौन कितना धारा होगा, फिर बी सी में कितना होगा, फिर सी डी में कितना होगा, फिर डी ए में कितना होगा, है ना, फिर उसी प्रकार इस बी डी में कितना धारा होगा। तो सबका मान कुल मिलाकर इसमें कितना हमने पार्ट में बांट दिया आई को, तो आई वन और आई टू पार्ट में बांट दिया, यानी आई वन आई टू का मान निकल जाएगा तो आई का भी मान निकल जाएगा, है ना, और तीनों का मान निकल गया तो प्रत्येक शाखा का हम लोग मान आराम से ज्ञात कर लेंगे, ठीक है। तो आइए यहाँ पे सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं। यहाँ पर सबसे पहले तो हम बता दें कि आपको यहाँ पे किरचॉफ का दूसरा नियम लगाना पड़ेगा, है ना। तो यहाँ पे लिखेंगे किरचॉफ के द्वितीय नियम से, किरचॉफ, किरचॉफ के द्वितीय नियम से, यहाँ पे लिखना पड़ेगा आपको थोड़ा सा, ठीक है। किरचॉफ का द्वितीय नियम क्या होता है दोस्तों, तो शायद आप लोग जानते होंगे कि नहीं, लेकिन हम बता दे रहे हैं कि किसी परिपथ, किसी बंद परिपथ से, है ना, किसी बंद परिपथ में प्रतिरोधों के सिरों के बीच उत्पन्न विभवांतर, ठीक है, यहाँ पे मैं आपको रफ साइड में बता देता हूँ, किसी प्रतिरोध के सिरों के बीच उत्पन्न विभवांतर उसी परिपथ में स्थित सेलों के विद्युतवाहक बलों के बीजगणितीय योग के बराबर होता है। तो फिर से समझिए, किसी बंद परिपथ में उनके प्रतिरोधों के सिरों पर उत्पन्न कुल विभवांतर का बीजगणितीय योग, यानी भी का बीजगणितीय योग, ये बीजगणितीय योग को प्रदर्शित करता है समेशन, ये बराबर होता है किसके, तो उसमें उस परिपथ में स्थित सेलों के बीच उत्पन्न विद्युत वाहक बलों के बीजगणितीय योग के बराबर होता है। कहने का मतलब है समेशन ऑफ ई के बराबर होता है। तो अब बात उठता है कि भी किसके बराबर होता है, तो भी जो होता है I R के बराबर होता है, है ना, किसके बराबर होता है, I R के। अब आई, अब यहाँ पे मान लीजिए कि पहले वाले, मान लीजिए पहले वाले शाखा में हमारा जो धारा जा रहा है वो I one है और इसमें प्रतिरोध आर वन है, है ना। एक दूसरा हमारा ये शाखा है जिसमें धारा आई टू जाने लगा है ना, और प्रतिरोध जो है are to है, तो इन सभी का योगफल होते जाएगा, यानी धारा के संगत प्रतिरोध का गुणनफल फिर प्लस धारा के संगत प्रतिरोध का गुणनफल। अगर अब धारा का दिशा विपरीत है, मान लीजिए धारा, अब ये हम लोगों ने तो धारा इस डायरेक्शन में बाहर रखा है तो ये भी जा रहा है तब तो प्लस होगा, लेकिन अगर धारा का दिशा इसमें है इस तरह विपरीत आ गया है ना, तो यहाँ पे माइनस लग जाएगा अगर धारा का दिशा विपरीत होगा तो। तो यहाँ पे हमने कॉन्सेप्ट भी बता दिया, बराबर होगा विद्युत वाहक बल यानी ई के, ठीक है, ई के योगफल के जितने भी सेल का विद्युत वाहक बल दिया रहेगा सबका बीजगणित यानी सिंबल के साथ जोड़ देंगे और वही हो जाएगा। तो ये हमारा किरचॉफ का द्वितीय नियम है। फिलहाल में चलिए, ये तो आपको बेसिक था जो कि समझाने के लिए हमने समझा दिया। चलिए अब यहाँ पे लगाते हैं, तो पहले बंद लूप हम लोग ले लेते हैं, क्या लेंगे, ए बी डी ए में, है ना। यहाँ पे लिखेंगे किरचॉफ के द्वितीय नियम से बंद लूप, बंद loop A B D A में, ठीक है दोस्तों। अब यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे अब ध्यान देने योग्य बातें हैं, ठीक है। यहाँ पे ध्यान देने योग्य ये बातें हैं दोस्तों कि देख लिया जाए तो ए बी डी ए में मैं बात कर रहा हूँ, ठीक है, इधर वाले साइड में आप इसको मूंद दीजिए, एकदम इस तरह मूंद दीजिए, खाली मैं इसका बात कर रहा हूँ, ठीक है, समझ रहे हैं आप बात, ए बी डी ए का यानी ए बी डी ए का। अब देखा जाए तो इसमें इस वाले शाखा में ए बी में धारा क्या है I one और प्रतिरोध क्या है दस ओम, तो यहाँ पे लिखेंगे I one और गुणे दस, यानी यहाँ पे दस मैं लिख देता हूँ, ठीक है, यानी आर आई वन लिख सकते हैं या I one are भी लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। फिर यहाँ पे देखिए धारा का दिशा ऐसे है, अब फिर हमें चलना है किस तरह, इसी के डायरेक्शन में, है ना, तो ये देखिए धारा का भी दिशा इसी में है ना, तो ठीक है, आई टू हमारा, अब धारा की दिशा में हम हैं तो ये प्लस आ जाएगा, ठीक है। अब देखा जाए तो धारा क्या हमारा आई टू है, इसका संगत प्रतिरोध क्या है पाँच है, तो पाँच का आई टू में गुणा हो जाएगा, ये प्लस लगा दिए पाँच आई टू। अगर आपको ये नियम अगर पता होगा ना किरचॉफ का, तो ये पक्का एकदम उम्मीद है कि समझ में आ रहा होगा, एकदम बिल्कुल अच्छा बता रहा हूँ दोस्तों, ठीक है। आप ध्यान से देखते रहिए, अगर नहीं भी जानते हैं तो आप समझ जाएंगे। अब यहाँ पे हम लोग आएंगे तो यहाँ पे देखा जाए तो धारा का दिशा क्या हो जा रहा है, हमको जाना है इधर, लेकिन धारा का दिशा क्या है विपरीत है, तो क्या हो जाएगा फिर दोस्तों माइनस आ जाएगा, क्योंकि हमने बताया था धारा का दिशा जब अगर विपरीत हो जाता है तो चिन्ह बदल जाएगा, प्लस की जगह पे क्या आएगा माइनस। ओके, समझ में आ गया होगा। अब देखा जाए तो प्रतिरोध कितना ओम का है तो पाँच ओम, और धारा क्या हमारा तो आई माइनस I one, तो यहाँ पर रख देंगे।
पाँच into I minus I one, है ना, आई माइनस आई वन। अब देखिए इन सभी का बीजगणितीय योग इस बंद लूप में कुल हम कहते हैं विद्युत वाहक बल के बीजगणित योग के बराबर हो, लेकिन इसमें तो कोई विद्युत वाहक बल दिया ही नहीं है, नहीं ना दिया है, कहीं इसमें सेल लगा हुआ है, इस ए बी डी ए में तो नहीं लगा हुआ है, यहाँ पे लगा हुआ है तो ये अलग हो गया दोस्तों, ठीक है। यहाँ का नहीं बात करना है, यहाँ पर का बात करना है। तो यहाँ पे कोई नहीं है विद्युत वाहक बल, तो इधर हो जाएगा जीरो, राइट। अब यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, सब में से पाँच पाँच कॉमन कर लेते हैं, तो ये पाँच कॉमन कर लिया तो क्या बचेगा, दो आई वन प्लस यहाँ पे क्या बचेगा आई टू, और यहाँ पर पाँच कॉमन कर लीजिए, माइनस का गुणा कर दीजिए तो ये हो जाएगा माइनस आई, और ये माइनस माइनस हो जाएगा प्लस आई वन, है ना, और बराबर क्या हो जाएगा दोस्तों जीरो, राइट। अब देखिए पाँच गुणा में और इधर जाएगा तो भाग में, तो ये तो ख़त्म हो गया। यहाँ पे देख लिया जाए दोस्तों अब आगे, तो पाँच गुणा में था और इधर भेज दिया तो भाग में हो जाएगा, है ना। अब देखिए टू आई वन और ये I one कितना हो जाएगा थ्री आई वन, है ना, और प्लस आई टू, और ये पाँच तो इधर भेज दिया तो जीरो हो गया है, है ना, ये माइनस में आई है, इधर जाएगा तो प्लस में आई, ठीक है। थोड़ा सा मैं कैलकुलेशन डायरेक्ट कर रहा हूँ, ये समझ ही रहे होंगे आप। ये समीकरण नंबर हम लोग एक कर लेते हैं, राइट। आगे करते हैं दोस्तों बंद लूप, अब इसमें बात करते हैं, इसमें का काम हो गया। अब बंद loop B C D B में बात करते हैं ना, यहाँ पे बात करेंगे बंद लूप। अब बंद loop B C sorry B C D B में, है ना, तो फिर किरचॉफ का द्वितीय नियम लग जाएगा। अब यहाँ पे देखिए बी सी डी बी में हम बात करें, यानी अब की बार इधर वाला छोड़ देना है आपको, है ना, बात करना है इधर वाले में। तो ये देखिए आप धारा क्या है हमारा I one minus I two, इसका संगत प्रतिरोध क्या है पाँच ओम, है ना। तो यहाँ पर रखेंगे हम लोग पाँच गुणे I one minus I two, ये हो गया दोस्तों। उसके बाद फिर यहाँ पे चल रहे हैं हम लोग, है ना, तो अब यहाँ से हम लोग चले तो देखिए धारा का दिशा विपरीत हो गया है ना, तो धारा का दिशा विपरीत हो चुका है, यानी कि अब देख लिया जाए तो धारा का मान क्या है हमारा I one minus I plus I two, और प्रतिरोध क्या है दस, तो यहाँ पे आ जाएगा माइनस दस में गुणा किसका करना है तो धारा का, तो I minus I plus I one plus I two, I minus I one plus I two. आगे देखते हैं दोस्तों, अब हम लोग इधर चल रहे हैं तो ये देखिए फिर से विपरीत आ गया है ना, हमको चलना है इधर के डायरेक्शन में, लेकिन धारा किधर के डायरेक्शन में, इधर इधर वाले के डायरेक्शन में, तो फिर माइनस आएगा और आई टू का गुणा होगा पाँच ओम में।
ये माइनस पाँच आई टू, ठीक है। ये सभी का बीजगणितीय योग जीरो के बराबर, क्योंकि कोई भी प्रकार का इसमें विद्युत वाहक बल उत्पन्न नहीं है, ठीक है। आगे कर लेते हैं दोस्तों, देखिए सब में से पाँच पाँच कॉमन है ना, तो पाँच पाँच कॉमन करके उधर भेज देंगे। यहाँ पे बचेगा क्या, I one minus I two, right. यहाँ पे पाँच निकल जाएगा तो क्या बचेगा, माइनस का दो बचेगा ना, माइनस का दो का गुणा इसमें कर देते हैं तो माइनस दो आई, फिर माइनस दो का इसमें कर देंगे तो माइनस माइनस हो जाएगा प्लस दो I one, है ना, माइनस दो का फिर इसमें कर देंगे तो माइनस प्लस माइनस दो आई टू हो जाएगा, राइट। और ये माइनस, ये पाँच तो निकल गया ना, केवल खाली आई टू बचेगा, बराबर का जीरो। अब बटा में पाँच भेज भी दीजिएगा तो बराबर जीरो ही होगा, राइट। आगे करते हैं दोस्तों, यहाँ पे देखिए अब आप ध्यान से, तो एक I one और यहाँ पर ये हमारा दो I one है, है ना, और बाकी I one नहीं है, तो दो और ये कितना हो जाएगा, थ्री I one, है ना। फिर यहाँ पे ध्यान से देखा जाए तो ये एक आई टू है और यहाँ पे देखिए दो ये है, दो एक तीन और ये एक चार हो जाएगा, तो माइनस माइनस कुल मिलके हुए हैं तो चार आई टू। अब देखिए ये दो, यहाँ पे माइनस दो I one है, ये माइनस सॉरी माइनस दो आई है, ये माइनस में इधर जाएगा तो प्लस में हो जाएगा, तो बराबर दे के दो आई लिख दिया हमने, ठीक है। अब अगर देख ले दोस्तों तो इसको समीकरण नंबर हम दो कर लेते हैं। चलिए अब हम लोग निकाल लेते हैं I one और आई टू का मान यहाँ से, ठीक है। तो अब यहाँ पे ध्यान दीजिएगा थोड़ा सा, यहाँ पे अगर हम लोग बात करें तो समीकरण एक और दो को अब हल करते हैं, ठीक। तो समीकरण एक बार समीकरण एक और दो को जोड़ देते हैं और एक बार समीकरण एक और दो को घटा देते हैं, है ना। तो आइए यहाँ पे समीकरण देखा जाए यहाँ पर, तो देखिए यहाँ पे थ्री I one है और यहाँ पे भी थ्री I one है, तो समीकरण एक में से दो को घटा दिया जाए, है ना। तो यहाँ पे लिखेंगे समीकरण एक माइनस दो से। समीकरण एक क्या दिया हुआ है दोस्तों, तो ये देखिए three I one plus I two बराबर आई है, है ना, ये आप देख सकते हैं। तो ये लिख लेंगे हम लोग three I one plus I two बराबर आई, और समीकरण दो क्या दिया हुआ है, थ्री I one और माइनस फोर आई टू बराबर क्या है दोस्तों, टू आई। ये हमने इस तरह पार दिया, घटाने में तो आप जानते ही है ना, ये तो दस क्लास का चीज़ है, ये माइनस आ जाएगा, ये प्लस हो जाएगा और ये माइनस आ जाएगा, घटाने पर सिंबल बदल जाता है, दोनों कट हो जाएगा। देखिए यहाँ पर कि आई एक और ये चार कितना हो जाएगा, पाँच, आई टू बराबर कितना हो जाएगा, माइनस दो आई में से एक आई घटा देंगे तो माइनस का आई बचेगा, ठीक है। अब यहाँ से मैं आई टू का मान निकाल लेता हूँ, तो आई टू बराबर क्या हो जाएगा, माइनस आई बटा में पाँच हो जाएगा, ठीक है।
ओके, तो ये हमारा आई टू का मान आ गया। इसको समीकरण नंबर तीन दे देते हैं, ठीक है। अब आगे करते हैं दोस्तों। अब यही समीकरण यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, समीकरण तीन सॉरी एक और दो में हम लोग क्या करते हैं, इसमें अगर हम लोग चार का गुणा कर दें और चार का गुणा करके इसमें जोड़ दिया जाए तो देखिए ये चार आई टू है और ये ये माइनस में है और ये प्लस में हो जाएगा तो घट जाएगा ना, जीरो हो जाएगा। यानी कि खाली इसमें चार का समीकरण एक में चार का गुणा करके समीकरण दो में जोड़ देना है। तो ये भी हम लोग कर लेते हैं यहाँ पर। तो यहाँ पर लिखेंगे समीकरण एक में गुणा करके चार का इसको जोड़ देना है समीकरण दो में, ठीक है। तो समीकरण एक क्या था दोस्तों, यहाँ पे देखिए ये क्या हो जाएगा, चार तिया बारह आई वन, चार आई टू और बराबर चार आई, है ना। तो चार तिहाई बारह आई वन प्लस चार आई टू बराबर चार आई, ठीक है। यह फिर से हम लोग कर लेते हैं, ठीक है। तो समझ में आया दोस्तों। और ये वाला उसी तरह लिख देना है, इसमें तो कुछ भी का गुणा नहीं करना है दो समीकरण दो में, है ना। तो three I one minus four I two बराबर टू आई, ओके। अब जोड़ दिए है ना तो सिंबल नहीं बदलता है दोस्तों, ये सिंपली इससे ये वाला कट जाएगा। अब देखा जाए तो बारह और तीन कितना हो जाएगा, पंद्रह आई वन बराबर कितना हो जाएगा, चार और दो छः आई, ठीक। अब ये पंद्रह गुणा में और इधर भेज देंगे तो भाग में आई वन बराबर कितना हो जाएगा, छः आई बटा में पंद्रह, ठीक है। तीन दूना छः हो जाएगा और तीन पचे पंद्रह, यानी टू आई बटा में फाइव हो जाएगा, यानी आई वन बराबर क्या आ जाएगा, टू आई और बटा में फाइव, ठीक है। ये समीकरण नंबर चार। तो यहाँ पे ध्यान दीजिएगा दोस्तों, यहाँ पे समीकरण तीन से हम हमारा आई टू का मान आ गया और समीकरण चार से आई वन का मान आ गया, ठीक है। अब बात करते हैं फिर से इस फिगर में ध्यान दीजिएगा, अब हम लोग आई का मान निकालना चाहते हैं, है ना। तो अब बात करेंगे बंद लूप। अब एक बड़ा और भी बंद लूप बनेगा, देखिए यहाँ पे ध्यान से देखिएगा, A B C E F A, है ना। ये वाले बंद लूप में हम लोग बात कर लेते हैं। यहाँ पे बात करेंगे बंद लूप, पुनः पुनः बंद लूप, बंद लूप किसमें बात करेंगे दोस्तों, A B C E F A, है ना। A B C ई एफ ए में। ओके, अब यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, धारा क्या है हमारा आई वन, इसके संगत प्रतिरोध दस ओम, तो दस का गुणा करेंगे आई वन में। ओके, अब यहाँ से फिर से देखिए इधर चल दिया तो ये धारा भी उसी दिशा में डायरेक्शन में बह रहा है, पाँच का गुणा करेंगे I one minus I two के से, प्लस पाँच का गुणा करेंगे I one minus I two से, ठीक है। फिर आगे देखते हैं, अब आप इधर आइएगा तो ये देखिए धारा है, धारा बह रहा है इसमें, ठीक है, इसमें धारा आई बह रहा है, यहाँ से आई जाएगा, लेकिन यहाँ पे प्रतिरोध तो कोई है ही नहीं, है ना, केवल खाली क्या है, ये विद्युत वाहक बल दे चुका है। अब देखिए यहाँ पे ये प्रतिरोध है, इसमें धारा क्या जा रहा है, आई जा रहा है, यानी दस ओम का गुणा करेंगे आई के साथ, ठीक है, वो भी धारा की दिशा में है, तो ये दस का प्लस दस गुणे आई बराबर, अब यहाँ पे विद्युत वाहक बल तो दिया हुआ है ना दोस्तों, दस वोल्ट का विद्युत वाहक बल है, ठीक है, तो यहाँ पे बराबर हो जाएगा दस के, ठीक है। चलिए यहाँ पे देखिए, अब इसे आगे हम लोग देख लिया जाए तो इन सभी में से पाँच पाँच कॉमन है, तो ये पाँच इसमें से भी निकलेगा, यहाँ से भी और यहाँ से भी। यहाँ पे क्या हो जाएगा, दो I one और प्लस यहाँ पे क्या बचेगा, I one minus I two plus ये दो आई बराबर दस, और ये पाँच जो है इधर से कॉमन किए हैं तो इसके बटा में आ जाएगा, है ना, पाँच दूना दस, यानी two I one plus I two, sorry ये भी I one हो जाएगा और ये माइनस आई टू और ये प्लस टू आई बराबर दो, राइट। अब ये दो और एक कितना हो जाएगा, थ्री I one minus ये I two plus two I बराबर दो। अब I one और आई टू का मान समीकरण तीन और चार से रख देंगे, है ना। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, समीकरण तीन से I one I to का मान क्या है, माइनस आई बटा में पाँच, है ना। तो यहाँ पे रख देंगे हम लोग आई टू के जगह पे क्या रखेंगे, माइनस, तो माइनस माइनस हो जाएगा प्लस, और आई बटा में क्या है, पाँच है, ठीक। अब थ्री ये हमने लिख दिया, I one का मान क्या है दोस्तों, ये देखिए टू आई बटा में पाँच है ना, I one का मान यहाँ पर रखेंगे टू आई बटा में पाँच, राइट। फिर ये प्लस टू आई, ये आई है और बराबर दो हो जाएगा, ठीक है। एलसीएम ले लीजिए अब आप, तो ये आप पाँच पाँच और इसके बटा में एक है तो पाँच ही आ जाएगा ये। अब ये जब बराबर है दोनों तो देखिए तीन दूना छः आई हो जाएगा, पाँच से इसको भाग कीजिएगा एक बार में, एक से छः आई में गुणा कीजिएगा तो छः आई, फिर प्लस पाँच एकम पाँच और एक से आई में करेंगे तो आई, और प्लस ये एक से पाँच में डिवाइड करेंगे तो पाँच, पाँच दूना दस आई, और ये बराबर हो जाएगा दो के, राइट। आगे करते हैं दोस्तों, ये पाँच गुणा में और इधर जाएगा तो सॉरी ये भाग में इधर आएगा तो गुणा में हो जाएगा तो पाँच दूना दस, ये छः एक सात और ये दस कितना हो जाएगा सत्रह, सत्रह आई बराबर दस हो जाएगा, राइट, पाँच दूना दस। अब ये दस सत्रह गुणा में और इधर गया तो भाग में, तो आई बराबर क्या मिलेगा दस बटा में सत्रह एम्पियर, यानी आई का मान हमारा ये मिल गया। अब आई वन और आई टू का भी मान निकाल लेते हैं। तो आई वन का मान क्या है दोस्तों, यहाँ पे समीकरण तीन चार से निकालेंगे हम लोग आई वन का मान। तो आई के जगह पे हम लोग क्या रख देंगे दस बटा में सत्रह, तो रख देते हैं, तथा आई वन बराबर क्या हो जाएगा तो दो बटा में पाँच और आई का मान क्या रखेंगे दस बटा सत्रह, ठीक है। तो पाँच दूना दस यानी कि ये दो दूना चार बटा में सत्रह हो जाएगा, है ना। और समीकरण तीन से हम लोग देख लेते हैं, आई का मान निकाल लेते हैं, है ना। ये देखिए आई टू का मान निकाल लेते हैं, आई का तो मान निकाल ही लिए हैं यहाँ पे। अब आई टू का मान निकालेंगे तो आई टू बराबर क्या लिख सकते हैं हम लोग, माइनस एक बटा पाँच गुणे आई, है ना। और यहाँ पे देखा जाए तो माइनस एक बटा पाँच और आई का मान क्या है दोस्तों, तो दस बटा सत्रह है, यहाँ पर रख दीजिए गुणे दस बटा सत्रह, पाँच दूना दस यानी माइनस दो बटा सत्रह आ जाएगा, ठीक है, ये एम्पियर में आ जाएगा। तो देखिए आई, I one और आई टू तीनों का मान हमने निकाल लिया है। अब आइए प्रत्येक शाखा में हम लोग मान निकाल लेते हैं ना। तो यहाँ पे लिखेंगे इसलिए ए बी, पहले तो ए बी शाखा है ना हमारा, ये ए बी शाखा में कौन सा धारा जा रहा है, तो आई वन जा रहा है, यहाँ पर लिख लेंगे हम लोग ए बी में धारा बराबर क्या है I one, और I one का मान कितना है दोस्तों, देखिए चार बटा सत्रह है, ठीक है। अब उसके बाद बी सी में धारा कौन सा जा रहा है, तो I one minus I two है ना, बी सी में धारा बराबर I one minus I two. I one का मान रख लेते हैं दोस्तों, देखिए I one का मान क्या है चार बटा सत्रह, आई टू का मान माइनस दो बटा सत्रह। तो यहाँ पे देख लिया जाए फाइनली I one का मान क्या है चार बटा सत्रह और ये minus I two, I two का मान क्या है माइनस दो बटा सत्रह है ना, माइनस माइनस हो जाएगा प्लस दो बटा सत्रह, ये करेंगे तो छः बटा सत्रह एम्पियर सबका होते जाएगा, ठीक है, यहाँ पे एम्पियर लगा लीजिएगा। उसके बाद ये बी सी हो गया, अब सी डी में आ जाते हैं। तो सी डी में क्या है हमारा धारा I minus I one plus I two है ना, यहाँ पे सी डी में धारा बराबर क्या हो जाएगा I minus I one plus I two, सबका मान रख दीजिए अब यहाँ पर, है ना, I minus I one plus I two ही है, तो यहाँ पर रख देते हैं। आई का मान क्या है दोस्तों, ये देखिए आई का मान क्या है दस बटा सत्रह, दस बटा सत्रह माइनस आई वन का मान क्या है दोस्तों, ये देखिए चार बटा सत्रह, चार बटा सत्रह रख देंगे, है ना। फिर आई टू का मान क्या है, तो आई टू का क्या है, माइनस दो बटा सत्रह। ये देखिए आप माइनस प्लस हो जाएगा माइनस दो बटा सत्रह। अब देख लिया जाए तो सत्रह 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 का एलसीएम क्या होगा, सत्रह ही हो जाएगा, है ना। और यहाँ पे देखिए चार और दो कितना हो जाएगा, छः, दस में से छः घटेगा तो कितना बचेगा, चार, यानी चार बटा सत्रह एम्पियर। ओके, सी डी हो गया। अब डी ए में धारा का मान निकालते हैं तो आई माइनस आई वन के बराबर है। डी ए में धारा I minus I one, right. I का मान क्या है दोस्तों, तो आई का मान यहाँ पे देखिए दस बटा सत्रह है, ठीक है, दस बटा सत्रह। और माइनस आई वन का मान क्या है दोस्तों, चार बटा सत्रह, ये देख सकते हैं आप, यहाँ पर रख देंगे चार बटा सत्रह और ये कैलकुलेट करते हैं तो छः बटा सत्रह आ जाता है, ठीक है। इसका भी मान क्या आएगा, छः बटा सत्रह। अब उसके बाद, अब उसके बाद देखा जाए यहाँ पर तो A B B C C D D A चारों में निकाल लिए। अब निकालेंगे बी डी में धारा, बी डी, बी डी में क्या है दोस्तों, आई टू है, है ना। तो ये हमारा बी डी में धारा, थोड़ा सा ये लंबा है क्वेश्चन दोस्तों, लेकिन बहुत ही आसान क्वेश्चन है, बहुत ज़्यादा नहीं है। अगर ये समझ गए होंगे ना तो पूरा एकदम कंप्लीट है ना। आई टू बराबर क्या हो जाएगा, आई टू का मान देखिए यहाँ पर, आई टू का मान हमने ये निकाला है माइनस दो बटा सत्रह, माइनस दो बटा सत्रह एम्पियर। तो उम्मीद है दोस्तों ये पूरा का पूरा क्वेश्चन समझ में ज़रूर आया होगा। फिर से एक आध बार और पीछे करके देख लीजिएगा, पूरा क्लियर हो जाएगा, ठीक है। और अगर आप इस पर मेहनत कर देते हैं तो न्यूमेरिकल के दृष्टि से अगर व्हीटस्टोन सेतु पे अगर आएगा तो आपका फाइनली कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। तो अगर आपको नेक्स्ट वीडियो चाहिए तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और इसके बेल आइकन के ऑल पे क्लिक कर दीजिएगा कि मैं वीडियो डालूँ तो आप तो आप तक इस ये वीडियो जो है पहुँच जाए, ठीक है। तो मिलता है नेक्स्ट वीडियो में। अब की बार पार्ट थ्री आएगा हमारा, ठीक है। तो पार्ट वन अगर देखना होगा तो आप डिस्क्रिप्शन में दिया गया लिंक पर क्लिक करके और देख सकते हैं, ठीक है। तो मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद दोस्तों।